Hello friends, welcome back to My Channel. हाजिर हूँ मैं let's shake it ड्रामे के सीजन टू के एपिसोड वन के साथ। जिन्होंने इस ड्रामे का सीजन वन नहीं देखा, उनके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सीजन वन का लिंक मौजूद है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सीजन टू की शुरुआत होती है ब्रह्मांड में उड़ रही एक खस्ता हाल स्पेसशिप से, जिसे देखकर ही हमें पता चल जाता है कि इसमें फ्यूल बस खत्म ही होने वाला है, क्योंकि इसमें रोशनी के लिए चारों तरफ कैंडल्स जलाई गई होती हैं। आबू, कैप्टन डुओ और किंग फेंग उसी स्पेसशिप में होते हैं। ये वही स्पेसशिप होती है जो कैट एलियन ने कैप्टन डुओ को जाते जाते दी थी। कैप्टन डुओ पिछले सीजन में आबू के साथ किंग फेंग को लेकर इसी स्पेसशिप में आए थे और अपने प्लेनेट का हीलिंग मेथड यूज करके उन्होंने किंग फेंग को सेव किया था। पर किंग फेंग की जान तो बच जाती है, पर वो कोमा में चला जाता है। इसीलिए उसे हीलिंग बॉक्स में डालकर आबू और कैप्टन डुओ उसके ठीक होने का इंतजार कर रहे होते हैं। किंग फेंग बेहोशी में कभी-कभी आबू का नाम पुकारता है, पर वो पूरी तरह अभी तक होश में नहीं आया था। इसी तरह एक साल बीत जाता है। स्पेसशिप का सारा फ्यूल खत्म हो जाता है। धीरे-धीरे करके खाने पीने की चीजें भी खत्म हो रही थी, जिस पर आबू आसपास से गुजरने वाली स्पेसशिप पर अपने स्पेसशिप के गैजेट्स बेचकर खाना खरीद रही होती है। ऐसा करते करते धीरे-धीरे स्पेसशिप के अंदर का सारा सामान खत्म हो जाता है, पर आबू किंगफेंग का ख्याल रखने में कोई कमी नहीं कर रही होती। वो बचे हुए सारे फ्यूल का यूज बस किंगफेंग के हीलिंग बॉक्स को ऑन रखने में कर रही होती है। बाकी स्पेसशिप पर वो कैंडल्स जलाकर गुजारा करती है। कैप्टन डुओ उसके पास आते हैं और उसे पैरेलल यूनिवर्स के बारे में बताते हैं। वो कहते हैं कि पैरेलल यूनिवर्स हमारी ही दुनिया की तरह एक और दुनिया है जो कि दूसरे टाइम और स्पेस में एग्जिस्ट करती है, जहां हम सभी के एक एक क्लोन्स मौजूद हैं। क्यों ना हम इस बीमार किंगफेंग को वहां ले जाकर बदल दें और वहां से अच्छा किंगफेंग अपने साथ ले आएं। पर इस काम में पैसे लगेंगे जो कि हमारे पास नहीं है। आबू कहती है कि आप फिक्र मत करिए, मैं कुछ और चीजें बेचूंगी जिससे हमें पैसे मिलेंगे। फिर हम सारे यूनिवर्सेस में जाकर सारे किंगफेंग्स को ले आएंगे। उनकी ये बातें किंगफेंग सुन लेता है और कहता है कि तुम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करोगे। किंगफेंग की आवाज सुनकर आबू को एक पल के लिए लगता है कि वो कोई सपना देख रही है, पर इस बार किंगफेंग को पूरी तरह से होश आ जाता है। किंगफेंग आबू को यकीन दिलाता है कि वो कोई सपना नहीं देख रही, बल्कि ये हकीकत है और उसे कहीं से भी किंगफेंग्स लाने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अब वो बिल्कुल ठीक हो चुका है। आबू को जब हकीकत का एहसास होता है तो उसकी आंखों से खुशी के आंसू गिरने लगते हैं और उसकी ये खुशी ज्यादा देर तक नहीं चलती। उन्हें स्पेसशिप के स्क्रीन पर स्पेस एंड टाइम एडमिनिस्ट्रेशन के मजिस्ट्रेट का एक मैसेज मिलता है, जिसमें वो आबू से कहते हैं कि तुम बिना लाइसेंस की स्पेसशिप लेकर एक अर्थ के बंदे के साथ बिना हमारी परमिशन के ट्रैवल कर रही हो, तुम्हें इसके लिए पनिशमेंट मिलेगी। इस मैसेज को देकर मजिस्ट्रेट अपने सोल्जर्स से आबू की स्पेसशिप पर अटैक करने के लिए कहते हैं, जिस पर वो सारे मिलकर आबू की स्पेसशिप पर अटैक कर देते हैं, जिस पर आबू अपनी टूटी फूटी स्पेसशिप के टूटे फूटे हथियारों के साथ अपना बचाव करने की कोशिश करती है, पर वो इसमें कामयाब नहीं हो पाती, जिससे एक बार फिर से उसकी स्पेसशिप क्रैश हो जाती है। इधर अर्थ पर एक लाल परी अपने नीले परी के साथ नौ दो ग्यारह हो रही होती है। तभी वहाँ एक वॉरियर उसे रोकने के लिए आता है, जिसका नाम तैंग युआन चैंग होता है, और ये बंदा चू गुओ गोंग का बॉडीगार्ड है और ये लाल परी गुओ गोंग की बंदी है, पर वो गुओ गोंग को छोड़कर अपने बंदे के साथ फरार होना चाहती है। अब आप यही सोच रहे होंगे कि ये गुओ गोंग कौन है, तो सब्र रखिए, थोड़ी देर में पता चल जाएगा। तैंग युआन चैंग नीले परे को मारने के लिए अपने स्वाड को बड़े स्वैग से निकालता है, पर उसी टाइम उसके ऊपर आबू और किंगफेंग की क्रैश हुई स्पेसशिप के जलते हुए पार्ट्स आ गिरते हैं, जिससे गुओ गोंग नीचे गिरकर बेहोश हो जाता है। स्पेसशिप के पार्ट्स के साथ आबू और किंगफेंग भी वहीं गिरे होते हैं। उन्हें देखकर लाल परी अपने नीले परी के साथ आकर आबू और किंगफेंग को थैंक्स बोलकर वहां से निकल लेती है। उनके जाने के बाद किंगफेंग और आबू तैंग युआन चैंग को बेहोश पड़ा देखकर उसके पास जाते हैं। आबू अपनी ईंट निकालकर कहती है कि हमें इस बंदे को मार देना चाहिए, क्योंकि इसने हमें स्पेसशिप से उतरता हुआ देख लिया है। किंगफेंग उसे ऐसा करने से मना करता है। वो कहता है कि ये बेकसूर है, हमें इसे नहीं मारना चाहिए, बल्कि इसे लेकर हम घर चलते हैं, वहाँ इसका क्या करना है हम ये डिसाइड कर लेंगे। इसके बाद आबू और किंगफेंग तैंग युआन चैंग को लेकर तैंग मैंसन पहुंचते हैं और वहाँ का नज़ारा ही बदल चुका होता है। मैंसन का एड्रेस तो वही होता है, पर वहाँ तैंग मैंसन की जगह गुओ गोंग मैंसन लिखा होता है। आबू अंदर जाने की कोशिश करती है तो उसे बाहर पहरे पर मौजूद सोल्जर्स रोक देते हैं, पर वो जब किंगफेंग के कंधे पर मौजूद तैंग युआन चैंग को देखते हैं तो वो उन्हें अंदर जाने की परमिशन दे देते हैं। किंगफेंग अपने कंधे से युआन चैंग को उतार कर उन सोल्जर्स के हवाले करके मैंसन के अंदर चला जाता है। तो मैंसन के अंदर का नक्शा पूरा बदला हुआ होता है। आबू किंगफेंग से कहती है कि जरूर तुम्हारे फादर ने कोई क्राइम किया होगा, जिसकी वजह से किंग ने इस मैंसन से उन्हें निकाल कर ये मैंसन किसी और को दे दिया होगा। तभी वो दोनों देखते हैं कि युआन चैंग होश में आकर भागता हुआ अंदर जाता है। अंदर वो गुओ गोंग के पास जाकर उसकी लाल परी को वापस ना ला पाने पर सॉरी बोलता है। वो उसे बताता है कि तुम्हारी लाल परी कह रही थी कि तुम्हारे पास बहुत सी परियां हैं, एक बंदी ना भी रहे तो तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। गुओ गोंग कहता है कि मैंने माना कि मेरे पास बहुत सी बंदियां हैं, पर मैं सभी से इक्वल लव करता हूँ, मैं इनमें से किसी को भी नहीं जाने दे सकता, और तुम उसे पकड़कर लाने के बजाय उसका मैसेज मुझे आकर सुना रहे हो, तुम्हें तुम्हारी इस गलती के लिए सजा जरूर मिलेगी। इतना कहकर वो अपने सर्वेंट से उसे अरेस्ट करने के लिए सोल्जर्स को बुलाने के लिए कहता है। तभी वहाँ गुस्से में आबू आती है। किंगफेंग भी उसके पीछे होता है।
गुओगोंग की नजर जब आबू पर पड़ती है तो वो उसे देखता ही रह जाता है और एक ही नजर में अपना दिल हार बैठता है। आबू से कहती है कि तुम कौन हो और किंगफेंग के घर पर कब्जा करके क्यों बैठे हो। गुओगोंग को उसका ये एटीट्यूड काफी पसंद आता है क्योंकि आज तक किसी भी लड़की ने उसे इस लहजे में बात नहीं की थी। आबू झटपट काफी स्वैग से जाकर गुओगोंग की जगह पर बैठ जाती है और उसे किंगफेंग का मैंशन छोड़कर जाने के लिए कहती है। किंगफेंग आबू के इस बिहेवियर पर गुओगोंग से माफी मांगता है। इस पर तैंग युआन चैंग भी उनकी तरफ से गुओगोंग से माफी मांगता है। वो कहता है कि गलती मैंने की है, सारी सजा मुझे मिलनी चाहिए, इन दोनों ने मेरी जान बचाई है, प्लीज आप इन्हें जाने दीजिए। इस पर गुओगोंग सोल्जर्स को बुलाकर तैंग युआन चैंग और किंगफेंग को अरेस्ट करके जेल में डालने के लिए कहता है। इस पर आबू गुस्से में उसे अपनी ईंट से मारने की कोशिश करती है, पर कई दिनों से भूखा रहने की वजह से वो काफी कमजोर हो चुकी थी और वो चक्कर खाकर नीचे गिर जाती है। किंगफेंग उसे संभालता है और उसे पूछता है कि तुम्हें क्या हुआ है। आबू कहती है कि मुझे भूख लगी है। इस पर गुओगांग कहता है कि तुम्हें क्या खाना है मुझे बताओ, मैं सुई डायनेस्टी की हर चीज तुम्हें दे सकता हूँ। सुई डायनेस्टी का नाम सुनकर किंगफेंग शॉक्ड रह जाता है और यहाँ उसे रियलाइज होता है कि वो टाइम में काफी पीछे आ चुका है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि किंगफेंग और टैंग युआन चैंग दोनों जेल में होते हैं। युआन चैंग किंगफेंग को पीने के लिए वाइन की एक बॉटल देता है जिसे किंगफेंग पीता है। किंगफेंग को आबू की फिक्र होती है तो युआन चैंग कहता है कि आप उनकी फिक्र ना करिए, गुओगांग उनका अच्छी तरह से ख्याल रखेंगे। इस बात को सुनकर किंगफेंग और भी ज्यादा घबरा जाता है, पर तभी वहां आबू आती है और उन्हें जेल से निकलकर भाग चलने के लिए कहती है। इस पर किंगफेंग उसके साथ जाने लगता है, पर युआन चैंग वहीं खड़ा रहता है। वो कहता है कि मेरे मालिक गुओगांग ने मुझे पनिशमेंट दी है, मैं उनकी पनिशमेंट को अपना इनाम समझकर लूंगा। जब तक मेरे मालिक कहेंगे तब तक मैं यहीं रहूंगा। इस पर किंगफेंग कहता है कि दोस्त, हम इस जगह को नहीं जानते, बिना तुम्हारी हेल्प के हम यहाँ से नहीं निकल पाएंगे। उसकी ये बात सुनकर वो झटपट उसे रास्ता दिखाने के लिए जाने लगता है। तभी वहाँ रास्ते में रॉयल सोल्जर्स दिखते हैं जो स्पेशली युआन चैंग को पकड़कर पनिश करने के लिए आए होते हैं, क्योंकि उन्हें खबर मिली थी कि युआन चैंग जेल से भाग रहा है। वो युआन चैंग को इस क्राइम के लिए मौत की सजा देने के लिए ले जाने लगते हैं। इस पर किंगफेंग युआन चैंग को बचाने के लिए आगे बढ़ता है, पर अचानक से वो ट्रांसपोर्ट होकर एक पैरेलल वर्ल्ड में पहुंच जाता है। ये देखकर वो घबरा जाती है। यही ये पार्ट एंड होता है। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि कहानी में आगे क्या हुआ तो बने रहिए मेरे साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली videos की इंस्टेंट notifications मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.